सेयलो दोस्तों मैं मौमब शेयफ आज बनाने जाए रहा हूं अर्वेयन फूट लहाँ बामियो बनाने के लिए मैं सबसे पहले मैं दो किलो मतन ले लिया हूं और मैं आगे पुराशी दिखाता हूं और नियन में चोप करके रखता हूं और गार्लिक चॉपिंग करके रखता हूँ और टमेटो पेस्ट करके रखता हूँ बह्मियो मरक बनाने के लिए मैं गार्लिक चॉप ले लिया हूँ दो टेबल एस्पून और दो फिसोनियन चॉपिंग कर लिया हूँ और एक किलो टमेटो पेस्ट कर लिया हूँ मैं टेमेटो पेस्ट लिखाता हूं एक किलो टेमेटो पेस्ट कर लिया हूं और एक पेकेट टेमेटो पेस्ट लिया हूं कलर के लिए लहम बम्य मरग बनाने के लिए मैं मसाला ले लिया हूं वन टेबल एजबन कमून पॉडर, वन टेइश्बुन गरम बाणदाग प्रिफर, वन टेबल एजबुन मदराशकरी पॉडर, वन टेबल एजबुन का कॉरियंडर पॉडर, टू पीश मह्ःगी किप्स, वन टेश्बुन शॉल्ट, यह मैं मसाला ले लिया हूँ, आगे का प यह टेमेटर पेस्ट में लियाओं लेहम भमिय मरग बनाने के लिए पूरा समान मैं कम्प्लीट कर लियाओं और मैं आगे का प्रोशिक दिखाता हूं हंडी में रिफेंटेल में डाल दिया हूं अब इसमें मैं गार्लिक एड़ करने जा रहा हूं गारली को हाफ्ट सोड़ेश करने के बाद में इसमें ओनियान एड़ करेंगे हाफ्ट सोड़ेशों से घारलीक अब इसमें ओनियान एड़ करेंगे yes आप सोटेश हो गया ओनियन मसाला एड़ कर दे रहा हूं मसाला भुनने के बाद मैं इसमें टमेटो पेस्ट जो कलर वोला है वो डालेंगे मसाला अच्छा सा भुनाय होगिया है अब इसमें एक पैकिट जो माजून है टमेटो पेस्ट उसको एड़ कराएंगे अब इसको मैं फ्रेश टेमेटो जो प्रेश करके रखा हूं वो एड कर दे रहा हूं इसमें एक लिटर पाने में एड कर देता हूं दस मिनिट के लिए मैं मसाला पकने देता हूं उसके बाद इसमें मैं मटन एड करेंगे दस मिनिट हो गिया है मसाला अच्छा से पक गिया है अब इसमें मैं मटन एड कर दे रहा हूं अब इसको दो घंटा बोईल करेंगे मसाला गंदर यह मटन बोईल हो किया है और मसाला भी अच्छा से पक गिया है अब इसमें मैं बामिया एड कर दे रहा हूं और एक सुखा लेमन तो पामिया पर हिंदी में भिंडी भी बोलता है तो आप लोग कंट्रीज नहीं होने का कि पामिया किसको बोलता है छोटा वोला भिंडी है आप चाहे तो फ्रेस भिंडी भी डाल सकते मैं फ्रोजन भिंडी डाला हूं वारी है जाला हूं झाल झाल